नमस्कार, मेरा नाम है dr puru dhawan और आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा वो एक चीज़ जो किडनी श्रिंकेज के पेशेंट को हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए, क्योंकि अगर उस चीज़ से पेशेंट का ध्यान हटता है तो kidney की जो दिक्कत है वो बढ़ती चली जाती है, creatinine बढ़ता चला जाता है, kidney और छोटी होती चली जाती है। तो शुरुआत करते हैं इस किडनी श्रिंकेज को समझने से। kidney कभी भी अपने आप ख़राब नहीं होती, कोई ना कोई कारण ज़रूर होता है kidney को ख़राब करने का। इसी तरह से जब किडनी श्रिंक हुई तो वो अपने आप नहीं हुई, किडनी श्रिंक तब हुई जब एक बीमारी यानी high blood pressure आपकी बॉडी में आया। अब high blood pressure से kidney कैसे श्रिंक करती है उसको समझने की कोशिश करते हैं। जब आपके ब्लड के अंदर प्रेशर बढ़ता है तो ब्लड एक प्रेशर के साथ, एक फोर्स के साथ आपकी kidney के अंदर एंटर करता है। अब जब वो एंटर करता है तो वो छोटी-छोटी arteries से, कैपिलरी से अंदर एंटर कर रहा होता है। अब ये जो arteries हैं, capillaries हैं, ये सेल की बनी हुई हैं, ये soft होती हैं, मुलायम होती है, बहुत delicate सी होती हैं। मगर जब इन पे प्रेशर पड़ता है तो इनमें बदलाव आना शुरू होता है, ये हार्ड होनी शुरू हो जाती हैं, इनके अंदर का जो size है वो छोटा होना शुरू हो जाता है। जैसे आपके घर में पाइप, पानी की पाइप होती है, तो पानी की पाइप अगर आपने उसका मुंह दबाया नहीं है तो पानी कम प्रेशर से गिर रहा होता है। जैसे ही आप उसका मुंह दबाते हो तो क्या होता है कि पानी दूर तक जाना शुरू कर देता है, यानी पाइप के अंदर प्रेशर बढ़ गया, इसलिए पानी दूर तक जाने लग गया। अब ये ही चीज़ हमारी बॉडी के अंदर हो रही है कि जो पहले ब्लड ले जा रही थी उनका जो मुंह था वो खुला हुआ था, काफ़ी बड़ा size था, तो ब्लड आराम से फ्लो करता था बिना प्रेशर के। मगर जैसे जैसे blood pressure बढ़ा, यहाँ का जो टिश्यू है हार्ड होने लगा, अंदर का जो एरिया है वो कम होने लगा, तो प्रेशर और बढ़ गया। और जो जैसे जैसे प्रेशर बढ़ता है, size छोटा होता है, तो ब्लड सप्लाई डाउन होनी शुरू हो जाती है। kidney को जो पहले oxygen मिल रही थी, उसे जो खाना मिल रहा था वो कम होना शुरू हो जाता है। अब आप खुद सोच सकते हो कि क्या वो खाना कम मिले, oxygen कम मिले तो kidney का size बड़ा होगा? नहीं होगा ना। कम oxygen में, कम खाने में kidney का size छोटा होता चला जाएगा। इस वजह से हमें श्रिंकेज देखने को मिलती है। अंदर का जो टिश्यू है वो स्क्लेरोज्ड हो जाता है, वो हार्ड हो जाता है। और जैसे जैसे उस delicate चीज़ में हार्डनेस आनी शुरू होती है, वैसे वैसे kidney की जो फंक्शनिंग है वो डाउन होनी शुरू हो जाती है। तो अगर हम इस बात को समझ जाते हैं कि हमारी kidney को नुकसान हुआ है high blood pressure से, और अगर हम high blood pressure को कंट्रोल में नहीं रखते, उसकी डेली बेसिस पे मॉनिटरिंग नहीं करते, तो ये जो नुकसान हुआ है वो चलता रहेगा। और जैसे जैसे वो आगे बढ़ेगा, creatinine की वैल्यू भी बढ़ेगी, kidney की जो दिक्कत है वो भी बढ़ती चली जाएगी। तो हमें इसे कंट्रोल में लाना है पहली चीज़, और इसे डेली बेसिस पे मॉनिटर करना है। और उसके लिए ज़रूरी हो जाता है अपना नॉर्मल blood pressure को जानना कि मुझे blood pressure कितना रखना है।
120 बाय 80 ये हम सब जानते हैं कि नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है। कुछ पेशेंट आके बोलते हैं कि डॉक्टर साहब 130 90 ही तो था, इसमें मेरी kidney क्यों खराब हो गई, इसको भी इस हम वीडियो में कवर करेंगे। तो 120 बाय 80 की डेफिनेशन बहुत कम लोगों को पता होती है। तो 120 बाय 80 mm ऑफ एच जी, ये जो हम नॉर्मल ब्लड प्रेशर बोलते हैं, ये नॉर्मल इंसानों के लिए होता है। kidney पेशेंट के लिए कहीं लिखा हुआ है कि ये ब्लड प्रेशर रहना चाहिए? नहीं। तो आपने समझना है कि 120 बाय 80 आपका ब्लड प्रेशर इससे नीचे रहना चाहिए, क्योंकि kidney को नुकसान हो चुका है, kidney नुकसान उठा रही है। अगर ब्लड प्रेशर इससे नीचे बना रहेगा तो नया नुकसान नहीं होगा, अगर इससे ऊपर बना रहेगा तो नुकसान चलता रहेगा। और ब्लड प्रेशर के अंदर भी हमें डायसिस्टोलिक ब्लड प्रेशर पर ज़्यादा ध्यान देना होता है, ना कि सिस्टोलिक वाले को। अभी सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर क्या है, डायसिस्टोलिक क्या है, इसको मैं आपको आराम भाषा में समझाता हूँ। जब हम बीपी लिखते हैं तो ऊपर क्या लिखते हैं 120, नीचे क्या लिखते हैं 80। तो 120 जो है वो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर है और जो नीचे वाला है वो है डायसिस्टोलिक ब्लड प्रेशर। अब kidney को नुकसान कौन सा पहुंचाता है? दोनों पहुंचाते हैं या एक पहुंचाता है? नहीं, kidney को नुकसान नीचे वाला ब्लड प्रेशर ज्यादा पहुंचाता है। तो अगर आपका ब्लड प्रेशर नीचे का 90 आ रहा है तो आपकी kidney को नुकसान 100% होगा ही होगा। अगर ब्लड प्रेशर 100 है, 110 है नीचे का, तो बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। अब इसको लाना कहाँ पर है? इसको लेकर आना है 70 और 80 की रेंज में, क्योंकि बीपी कभी भी कांस्टेंट एक लेवल पे मेंटेन नहीं होता, वो एक रेंज में मेंटेन हो सकता है। तो हम क्या करेंगे, 70 से लेकर 80 तक की रेंज लेंगे कि हमारा ब्लड प्रेशर नीचे वाला 70-80 की रेंज में रहे। अगर इससे ऊपर जा रहा है तो मुझे अपनी मेडिसिन को बदलने की ज़रूरत है, तब जाकर हम मेडिसिन को स्ट्रॉन्ग करेंगे कि बीपी हमारा थोड़ा डाउन हो जाए। अब ये जो बीपी है ये आ कहाँ से रहा है? तो बीपी जो होता है उसे कंट्रोल करने के हमारी बॉडी में तीन ऑर्गन्स होते हैं। पहला ब्रेन, टेंशन होगी बीपी बढ़ेगा। कोई कार्डियक दिक्कत हो तो भी बीपी शूट अप करता है, ये हम सब जानते हैं। तीसरा जो ऑर्गन है जो हमारा बीपी कंट्रोल करता है वो है kidneys. हमारी जो kidney है वो भी बीपी को रेगुलेट करती है। कैसे करती है? भाई वो नमक को बाहर निकालती है, नमक जितना कम शरीर के अंदर उतना अच्छा बीपी रेगुलेट हमारा होगा। दूसरा, वो हार्मोन्स रिलीज करती है, ऐसे हार्मोन रिलीज करती है जो हमारे ब्रेन को बताता है कि कब हमने बीपी को बढ़ाना है, कब हमने घटाना है। तो जब एक kidney failure पेशेंट में kidney बीपी से ही खराब हो रही होती है तो वहां पर हमें इन तीनों ही ऑर्गन्स पे एक साथ काम करना चाहिए, तब जाकर जो बीपी हाई बना हुआ है, जो किसी मेडिसिन से डाउन नहीं हो रहा, वो भी डाउन होना शुरू हो जाता है। पहले शुरुआत करेंगे अपनी ब्रेन के ऊपर। तो अगर आपकी लाइफ में किसी भी टाइप का स्ट्रेस है, क्योंकि आपकी kidney खराब हो रही है, creatinine बढ़ रहा है या कोई फाइनेंशियल दिक्कत है, उसको अपने माइंड से बाहर निकालो। कोशिश करो कि आप उससे दूर रह सको, अपने को किसी और काम में, जिस काम में आपको खुशी मिलती है, उस काम में अपने आप को इंडल्ज रखो, जिससे आपका ध्यान अपनी हेल्थ की तरफ जो कि ख़राब हो रही है उस तरफ ना जाए। कोई फाइनेंशियल दिक्कत है तो उसका सॉल्यूशन पे ध्यान दो कि हम उस चीज़ से बाहर निकल सकें, क्योंकि जितना आप ज़्यादा स्ट्रेस लोगे उतना ज़्यादा आपका बीपी बढ़ेगा और जो भी मेडिसिन आप ले रहे हो वो काम करते हुए आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो पहला काम अपने माइंड को रिलैक्स करना, उसके लिए जो अनुलोम विलोम है, प्राणायाम है या फिर मेडिटेशन जैसी चीज़ें होती हैं वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं। और ये ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ इंडिया में के लिए है या इंडिया में बोला जाता है। ये जो मेडिटेशन है, अनुलोम विलोम है, ब्रीथिंग एक्सरसाइजेज है, ये वर्ल्ड अब जान चुका है, इस पर कई कई सारी स्टडीज़ हो चुकी हैं और ये अच्छा वर्क करता है। तो हम पहले इसको अपने लाइफ के अंदर ऐड करेंगे जिससे हमारा ब्रेन रिलैक्स रहे। किडनी की दिक्कत हमें है, हमें रहेगी, हमने उससे लड़ना है, ना कि उसके आगे झुकना है कि हमारी परेशानी बढ़े। तो हमने क्या करना है, लड़ाई के लिए अपने आप को तैयार करना है, पहली चीज़। अब दूसरा जो ऑर्गन होता है जो बीपी कंट्रोल कर रहा होता है वो आपका है हार्ट, आपका दिल। अगर आपकी कोई कार्डियक दिक्कत है तो हमें उस पर काम करना पड़ता है। अगर नहीं है, नॉर्मल है, तो हम क्या करते हैं कि आपकी हार्ट की जो मूवमेंट्स हैं, जो वो प्रेशर बना रहा है, उसको हम कम कर सकते हैं और इससे बीपी बहुत अच्छा रेगुलेट हो जाता है। तो जितनी भी मेडिसिन बीपी की बनी हुई होती हैं वही आपके प्रेशर को कम कर कर आपका बीपी को मैक्सिमम रेगुलेट करती हैं। तो जो भी मेडिसिन आप ले रहे हो वो सारी की सारी आपके हार्ट से ही काम कर रही है, उसकी पंपिंग को डाउन करके। तो यहाँ पर हम और कुछ नहीं कर सकते सिवाय मेडिसिन लेने के। तीसरा ऑर्गन होता है वो है किडनी। किडनी क्योंकि श्रिंक हुई है, वहाँ पे ब्लड सप्लाई कम है, किडनी को ज़्यादा खाना चाहिए, ज़्यादा oxygen चाहिए, तो वो क्या करती है, एक हार्मोन रिलीज करती है और वो हमारे ब्रेन को बताती है कि आप हार्ट को बोलो कि वो पंपिंग को फास्ट करे। तो हमने इसमें बहुत ज़्यादा हम काम नहीं कर पाते, क्योंकि अगर मेडिटेशन भी करेंगे तो भी वो रिलैक्स नहीं होगा, क्योंकि वो चीज़ वहाँ पर तड़प रही है और जो तड़प रही है तो वो अपने हाथ पैर मार रही है, जो कि तरीके से गलत नहीं है। मगर उसकी उस तड़प से, जैसे हम पानी में होते हैं, अगर हम अपने हाथ पैर ज़्यादा मारते हैं तो क्या होता है, डूब जाते हैं। वैसे ही है, किडनी जितने हाथ पैर मारेगी उतनी तेज़ी से डूबना शुरू कर देगी इस बीपी की वजह से। तो हमने क्या करेंगे, हम इस पर ध्यान नहीं देंगे, इसको हम एक तरफ छोड़ देंगे। हम अपने ब्रेन से, अपने हार्ट से इस बीपी को रेगुलेट करने की कोशिश करेंगे। ब्रेन से कैसे करना है मैं आपको समझा चुका हूँ। मेडिसिन आपके हार्ट पे काम करना स्टार्ट करती है, बीपी को लो करती है, ब्लड सप्लाई किडनी के अंदर कम जाती है, सही तरीके से जाती है, तो किडनी को और कोई नया नुकसान नहीं होता। तो हमें देखने को हमें क्या मिलता है कि creatinine की वैल्यूज़ अब बढ़नी बंद हो गई, क्योंकि जो नुकसान पहले हो चुका है वो हो चुका है, उसे रिवर्स इससे बीपी को डाउन करने से नहीं होगा। मगर अब कोई नया नुकसान नहीं हो रहा, बीमारी आगे नहीं बढ़ रही, डायलिसिस की नौबत नहीं आ रही, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि अगर आपने गाड़ी को रिवर्स में डालना हो तो पहले उसे स्टॉप ज़ीरो पे लेकर आना पड़ता है, तभी गाड़ी रिवर्स में जाती है। इसी तरह से जब बीमारी आगे बढ़ रही हो, उसे पीछे लेके जाना हो, तो एक पॉइंट होता है जहाँ पे किडनी आगे बढ़ना बंद करती है, तब वो रिवर्स में आती है। अब जब आपका बीपी बढ़ा था तो kidney के अंदर ब्लड प्रेशर से गया था, तो उसने अंदर जाके अलग अलग टाइप का नुकसान किया। कुछ हिस्सा ऐसा होगा kidney के अंदर जो मर गया, क्योंकि उसे oxygen मिली नहीं, खाना मिला नहीं, वो मर गया। तो मरी हुई चीज़ को कोई डॉक्टर जिंदा नहीं कर सकता, तो हम क्या करेंगे, उसको अपने दिमाग से निकाल देंगे, जो नुकसान हुआ सो हुआ। अब kidney के अंदर कुछ हिस्सा ऐसा भी होगा जो बीपी की वजह से बीमार होगा, जो मरने वाला होगा, अभी मरा नहीं है, तो हमने बीपी रेगुलेट कर दिया, तो उससे हमने चांस दे दिया कि वो दोबारा से काम करने लायक बन जाए। अब हमने क्या करना होता है, हमने इस हिस्से को और थोड़ा सा हेल्पफुल करना होता है। तो मान लो कि आपका creatinine लेवल सिक्स है, सिक्स का मतलब ये होता है कि kidney का मिनिमम 80% डैमेज होना। अब ये जो आपका 80% डैमेज है, इसको दो हिस्सों में देखो कि 40% मैं मान लेता हूं कि मर गया, 40% वो हिस्सा होगा जो मरने वाला होगा। तो अगर मैं इस 40% को रिकवर कर लूंगा तो क्या मेरा creatinine डाउन होगा? खुद से पूछो, हो सकता है कि वो डाउन हो। हमने तो एज्यूम किया है कि 40 तो है वो हिस्सा डेड है, 40 जो है वो रिकवरेबल है। हो सकता है कि वो 60% डेड हो, 20% रिकवरेबल हो, तो हमें नहीं पता होता कि kidney के अंदर चल क्या रहा है और कोई टेस्ट नहीं है इसे जानने का। हम क्या करते हैं, हम सही तरीके से अपनी बॉडी का, अपनी kidney का ध्यान रखना शुरू करते हैं, अपने बीपी को हम थोड़ा सा रेगुलेट करते हैं और डेली बेसिस पे दवाई खाने से पहले चेक कर लेते हैं। अगर बीपी आपका नॉर्मल रेंज में आ रहा है दवाई खाने से पहले, यानी आप सही ट्रैक पर हो, क्योंकि मेडिसिन खाने के बाद बीपी तो रेगुलर हो ही जाना है। मगर अगर हर तीन घंटे बाद जब आप मेडिसिन ले रहे हो बीपी आपका रेगुलेटेड आ रहा है, तो मतलब ये है कि हमारा जो बीपी है वो चौबीसों घंटे नॉर्मल रहता है और नॉर्मल बीपी लंबे टाइम तक बना रहेगा तो लंबे टाइम तक kidney को आराम मिलता रहेगा और kidney रिकवर करने वाले मोड में आ जाती है। अब creatinine को डाउन करना है। creatinine को डाउन करने के लिए एक ही तरीका होता है कि जो हिस्सा भी मरा नहीं है उसे काम पर लेकर आना और kidney की फंक्शनिंग को बढ़ाना, क्योंकि kidney की फंक्शनिंग बढ़ने पे creatinine और यूरिया बॉडी से ज़्यादा बाहर जाएगा और जितनी ज़्यादा गंदगी बॉडी से बाहर जाएगी यूरिन के रास्ते, उतना ही ब्लड में जो इकट्ठा creatinine है, यूरिया है, वो ब्लड में कम होना शुरू हो जाएगा, जीएफआर बढ़ जाएगा। तो हम इसको करते हैं किडनी फंक्शन रिस्टोरेशन ट्रीटमेंट की हेल्प से। अभी किडनी फंक्शन रिस्टोरेशन ट्रीटमेंट क्या है, इसमें मैं पहले बहुत सारी वीडियो बना चुका हूँ। इसमें क्या खाने पीने का ध्यान रखना होता है, क्या ऐसे हमने अपनी ब्रीथिंग एक्सरसाइज करनी होती है, इसमें बहुत सारी टॉपिक्स बना चुके हैं। मैं चाहता हूं कि इस वीडियो के एंड पर जाकर आप एक एक करके सारी वीडियोस को देखिए, जिससे आपको अपनी kidney की हेल्थ के बारे में और डिटेल से नॉलेज होगी, जिस पे आप डिटेलिंग में काम कर कर अपनी kidney की फंक्शनिंग को बढ़ा सकते हो। मगर जाने से पहले मैं चाहता हूं कि किस तरह से किडनी फंक्शन रिस्टोरेशन ट्रीटमेंट काम करता है, रिजल्ट लेकर आता है, उसका आप एक छोटा सा नमूना देखें। नमस्कार, मेरा नाम है dr puru dhawan और आज हम बात करने वाले हैं एक पेशेंट के बारे में जिनका creatinine लेवल सिर्फ पंद्रह दिन के अंदर नाइन से वन के आसपास आया है। तो चलते हैं एक बार अख्तर जी से पहले उनकी हम सुनते हैं कि उनकी लाइफ में किस तरह से साइंस इंजीनियरिंग परिवर्तन लेकर आया, फिर मैं आपको समझाऊंगा कि ये केस क्या था। तो अख्तर जी, kidney आपकी खराब हो रही है, आपको कब पता लगा था?
पंद्रह दिन पहले।
पंद्रह दिन पहले।
जी।
पंद्रह दिन पहले आपके creatinine के लेवल क्या थे?
Nine point one.
9.1।
जी सर।
और दिक्कत क्या महसूस कर रहे थे उस टाइम में?
उल्टी आना, चक्कर आना, टेम्परेचर बढ़ना, बीपी।
बुखार भी था उस टाइम में आपको।
जी सर।
और कहीं और दिखाया था आपने यहाँ आने से पहले?
जी, प्राइवेट हॉस्पिटल
अच्छा,
जहाँ डायलिसिस के लिए बोला गया था।
डायलिसिस के लिए बोल दिया था आपको।
जी सर।
तो आपने सिर्फ अभी सिर्फ पंद्रह दिन का ट्रीटमेंट लिया है, अब आपका लेवल क्या है?
अब सर मेरा लेवल है वन पॉइंट सिक्स सेवन।
1.67। अब बॉडी में कोई दिक्कत महसूस कर रहे हो?
नहीं सर, बिल्कुल बेहतर और बेहतरीन।
आप काम पे जा पा रहे हो, नहीं जा पा रहे?
जी अब तो जा रहा हूँ मैं, चार पाँच रोज़ हो गए।
कब से जा रहे हो काम पे? चार पाँच दिन हो गए, काम भी शुरू कर दिया दोबारा से।
जी सर।
ये तो बहुत अच्छी बात है। अख्तर जी का जो creatinine लेवल है 9 से 1 जो 15 दिन के अंदर आया, उसके लिए हमें बहुत जगह पे काम करना पड़ा एक साथ। पहले तो ये समझना पड़ा कि kidney खराब क्यों हो रही है। नॉर्मली जो kidney होती है 80-90% लोगों के अंदर खराब होती है हाई बीपी और शुगर की वजह से। अख्तर जी को ना बीपी ना शुगर। इनकी एक खास हिस्ट्री हमें देखने को मिली कि इन्होंने डेढ़ साल तक पेन किलर खाया। पेन किलर खाने से क्या होता है कि kidney पर उसका इम्पैक्ट आता है, kidney एकदम इनका काम करना बंद कर दिया। इस कंडीशन में हम कहते हैं AKI, एक्यूट kidney इंजरी, यानी kidney का एकदम सडनली काम करना बंद कर देना। इसको आसान शब्दों में आपने समझना है तो समझो कि kidney एकदम शॉक में चली गई थी। ठीक है, अंदर कोई नुकसान नहीं हुआ, कोई सूजन नहीं, कुछ नहीं है, बट जो हम एलोपैथिक मेडिसिन खाते हैं, एंटीबायोटिक्स खाते हैं, पेन किलर खाते हैं, उसकी वजह से kidney ने एकदम सडनली काम करना बंद कर दिया। अब जब वो काम करना बंद कर देगी तो खून को साफ करने की जो इनकी kidney की क्षमता है वो एकदम बंद हो गई। अब शरीर के अंदर creatinine बढ़ रहा था, यूरिया बढ़ रहा था, जिसकी वजह से इनको दिक्कत महसूस हो रही थी। चाहे वो मांसपेशियों में ऐंठन थी, वॉमिटिंग थी, पैरों में सूजन थी, वो सब आना शुरू हुआ क्योंकि अब kidney ने पेशाब बनाना ही बंद कर दिया था। तो अब ऐसे केसेस के अंदर नॉर्मली कोई देखेगा तो पहले ये बोलेगा कि डायलिसिस स्टार्ट करो, मगर इन्होंने थोड़ा साइंस इंजीनियर में फेथ दिखाते हुए जो ट्रीटमेंट शुरू किया, और क्योंकि एक ही आई था, अंदर kidney के अंदर डैमेज नहीं था, तो मेडिसिन ने बहुत तेजी से अच्छा काम करते हुए लेवल 9 से सीधा 1, वो भी सिर्फ 15 दिन के अंदर। ये सब पेशेंट्स में नहीं हो सकता, ये सिर्फ उन्हीं पेशेंट्स में देखने को मिलता है जिनकी kidney एक्यूट kidney इंजरी से सफ़र कर रही हो। बाकी जो हमारे साइंस इंजीनियर की बाकी जो हमारे पेशेंट हैं, जो kidney के और मरीज हैं, उन्हें आप क्या कहना चाहोगे?
मैं तो ये कहना चाहूँगा कि हमारे साईं संजीवनी से ही इलाज कराया जाए, बहुत बेहतर और बहुत अच्छा इलाज है और मैं बहुत खुश हूँ, संतुष्ट भी हूँ।
मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप समझ गए होंगे कि AKI क्या होता है, एक्यूट kidney इंजरी क्या होता है, इसके कारण क्या होते हैं, पेन किलर्स हैं, आपके एंटीबायोटिक्स हैं, आप समझ गए होंगे। फिर भी आपके माइंड हो तो हमारे डॉक्टर साइंस इंजीनियरिंग डॉक्टर्स हैं, आप उन्हें कॉल कर कर उनसे बाकी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं।